नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तों दीपावली के अगले दिन शुकल पक्स की परती पदाते दीको गोवर्दन पूजा या फिर अन्नकूट का तेहार मनाय जाता है इस दिन विशेष रूप से गाय, बैल, बच्छडे और घर के पालतू पस्वों की पूजा की जाती है पौरानी कथा के अनुसार इस दिन भगवान स्री किशन ने मतुरा वाशियों की रक्षा करने के लिए गोवर्दन परवत को उठाया था इस दिन मतुरा में गोवर्दन परवत की परकर्मा करने का विधान है इसके अलावा इस दिन लोग अपने घरों में गोवर्द से भी गोवर्दन परवत को बना कर उसका पूजन करते हैं इस दिन नई फसल से अनाची भी पूज़न किया जाता है और इसी दिन अनकूड को कहकर के अनकूड की पूज़ा की जाती है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यदि आप गोवर्दन के दिन कोई खास उपाय कर लेते हैं तो आपके जीवन के सभी मनोकावनाओं की पूर्थी तो होती है साथ ही सभी प्रकार के बेगन बादाओं से भी आपके जीवन में मुक्ति मिल जाती है आज की वीडियो में हम आपको एक बहुती खास उपाई के बारे में बताएंगे जिसे करते ही, आपके जीवन कि सभी समस्याओं का अंतसोता ही हो जायता है। और साथ ही आपके जीवन के सभी मनुकावनाय हाथं हाथ पूरी हो जाती हैं। दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा उपाय बताऊंगा जिसे करने से आप अपने जीवन में हर प्रकार की धन संबंदी समश्या को दूर कर पाएंगे और हमेशा अपने जीवन में सबलता प्राप्त कर पाएंगे नमस्कार दोस्तो आज हम आपके लिए बहुती जवर्दस वीडियो लेकर आए हैं सुभा उठते ही यहां बनाए एक स्वास्तिक आपके मांगने से पहले ही सभी मनोकामना हो जाएगी पूरी आज की वीडियो में मैं आपके एक स्वास्तिक के उपाय के बारे में बताऊंगा दोस्तो धनकी देवी लक्षमी मा को प्रसंद करने के लिए स्वास्तिक का निसान बहुती महतोपूर्ण होता है और आज मैं आपको इसी उपाय के बारे में बताने बाला हूँ दोस्तों अपने सभी मनो कामनाओं को पूरा करने के लिए स्वास्तिक को प्रम・ भ्रम्मा की सन्या दी गई है। पुराणों में स्वास्तिक को धनकी देवी लक्षमी तता बुद्धी के देवता भगवान गणपती का प्रतीक माना गया है। स्वास्तिक संस्कृत के दो सब्दों से मिलकर बना है स्वा एवम अती। इन दोनों सब्दों से मिलकर बना है स्वास्तिक, जिसका अर्थ है शुब और कल्यान हो, मंगलमई हो, जोतिष में स्वास्तिक के कुछ अलग-अलग प्रियोग बताए गए हैं, जिनने करने से सभी समष्चाइं दूर हो सकती हैं, चाहे वो धन की समष्चा हो, चाहे वो सोभ और दस वीडियो लेकर आये हैं, सुभा उठते ही यहां बनाए एक स्वास्तिक, आपके मांगने से पहले ही सभी मनोकामना हो जाएगी पूरी, आज की इस वीडियो में मैं आपको स्वास्तिक का आसान और भौती रोचक और अच्व कुपाई बताऊंगा, अगर आपको वी इस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, मैं आपको एक आसान और खास उपाई बताऊंगा, जिससे आप अपनी मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना है, आए जानते हैं, मित्रो हम सभी जानते हैं, हम सभी के घर में पूजा अस्थल जरूर ह सकते हैं, आप चाहें तो इसे सुन्दूर से बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे चंदन से बना सकते हैं, आप अपने घर में एक स्वास्तिक बनाएं, पूजा घर या पूजा का जो भी आपका इस्थान है, आप इसे वहाँ पर बनाएं, उसके बाद आपको जिस किसी भी देवता को अपना इश्ट देव मानते हैं या भगवान है जो भी आपके जिसे आप प्रिय मानते हैं या अपना इश्ट देवता मानते हैं उसकी प्रतिमा पर इसे रख दे इसके बाद ही पूजा करें इससे आपके इश्ट देव आपके उपर सदय भी प्रसने रहेंगे और सुभा उठते ही यहां बनाए एक स्वास्तिक आपके मांगने से पहले ही सभी मनोकामनाफ हो जाएगी पूरी आप बहुत ही आसाने और खास उपाए है जो आपने अक्सर सुना होगा उल्टे स्वास्तिक का उपाए वह आपको आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है इसके लिए आपको बस कुमकुम चंदन लेना होगा यह आपको कुम-कुम संदन किसी भी पूजा की दुकान से आसानी से मिल जाएगा, जिससे आप स्वास्ति को बनाएंगे, अगर आपकी कोई भी मंचाही इस्चा है, मनुकामना है, जो लंबे समय से पूरी नहीं हो रही थी, तो आप इस उपाय को करें, इससे आपकी मनुकाम नहीं है, तो आप इस अपने घर के मंदिर में भी बना सकते हैं, लेकिन उत्तम रहेगा कि आप अपने घर के नजदीक किसी भी मंदिर में इसे उपाय को करें, और हर स्वास्तिक के निशान के नीचे एक देशी घी का दीपक और से जलाएं, और अपनी मनुकामना बोलते र लगेगी, घर में खुशिया आने लगेगी, और साथ ही आपकी हर प्रकार की धन संबंदी समस्याएं दूर होने लगेगी, धन इतना आजाएगा आपके पास कि आपको कभी भी कोई भी समस्या नहीं होगी, आपको अपने घर के नजदीक जो भी मंदिर है उसमें जाना है, उसमें जाने के बाद आपको अपने साथ थोड़ी सी कुमकुम लेकर जाने है, कुमकुम लेकर जाने के बाद आपको उस मंदिर में प्रवेश करना है, उस मंदिर में जाकर अपने हाथ जोड़े और अपनी मनोकामना पूर करने के प्रातना करें, इसके बाद आप मंदिर म कुम-कुम से एक उल्टा स्वास्तिक बनाएं, आपको याद रखना है कि जो स्वास्तिक आप बनाएंगे वह स्वास्तिक उल्टा होना चाहिए, सबसे पहले आपको उल्टा स्वास्तिक बनाना है और जब आप उल्टा स्वास्तिक बनाएंगे तो उसको आपको जो भी मनोका मनोकामना पूर्ण होती है आपको एक बात का ध्यान रखना है जब भी आपकी मनोकामना पूर्ण होगी आपको उसी मंदिर में जाना है और उस मंदिर में जाकर आपको दोबारा से स्वास्तिक बनाना है लेकिन इस बार आपको उल्टा नहीं सीधा स्वास्तिक बनाना है और स्थान पर बनाना है अगर आपकी कोई मनोकामना थी जो लंबे समय से पूर्ण नहीं हो रही थी उसके लिए एक बहुती अचूक उपाय है जो कभी भी फेल नहीं होता है इस उपाय को आप एक बार अवश्य करें आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी वहाँ पर जाकर आप दोस्तों सीधा स्वास्तिक बनाए अपने मनोकामना पूरी होने के बाद इसके साथ ही अगर आप बात की जाए हल्दी से स्वास्तिक बनाने के बारे में तो अगर आप हल्दी से स्वास्तिक बनाते हैं तो इससे भी बहुत फायदे हैं घर के इशान कौ में या उत्री पूरी दिशा में स्वास्तिक बनाते हैं तो इसे आपके घर में शुक्षान्ति बनी रहती है और अगर आपके घर में ग्रेकलेश ज्यादा होते हैं तो हमेशा आपके घर में शुक्षान्ति आती रहेगी वे घर में कोने कोने में माता लक्षमी का वास भी हो जाएगा और घर में होने वाली कलेश हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी और इसे आपके घर को बुरी नजर से भी बचाया जा सकता है इसके साथ ही अगर आप चाहें तो घर के पूजा त्हल पर या मंदिर में स्वास्तिक का निसान आपको बनाने ला चाहिए इसके साथ ही आपको कुछ नहीं करना है अगर आप भी इस उपाय को करना चाहते हैं तो अवश्य कर सकते हैं लेकिन आपको इस उपाय के लिए ध्यान रखना है कि आपको पांच अनाज के दाने या पांच अनाज की धेरिया आपको बनाने है पांच अनाज के दाने रख करके आपको पूरि होने लगी हैं अगर आप बिजनेस करते हैं या बिजनेस में भडोतरी करना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको उपाई बताऊंगा हल्दी के स्वास्ति के बारे में हम बात करते हैं अगर आप अपने घर में सुख समर्दी लाना चाहते हैं आप इसके लिए आपको क्या उपाई करना चाहिए इसके बारे में आज हम बात करने वाल आप उसका भी इस्तमाल कर सकते हैं, इसके बाद आपको घर के बाहर रोली से या कुमकुम से या सिंदूर से आपको स्वास्तिक बनाना है, अगर आप घर के बाहर अपने मेंगेट पर स्वास्तिक बनाते हैं, इसे देवी देवताप प्रसंद होते हैं, और देवी देवताप आपके घर में हमेशा वाज करती है, अब हम बात करते हैं, अगर आप व्यापार करते हैं, नोकरी करते हैं, और उसमें बड़ोतरी करना चाहते हैं, तो आपको गुरुवार के दिन ये उपाय करना चाहिए, गुरुवार के दिन आपको अपने घर का जो इशान कौन है, या उ आपको गंगाजल से चिड़काव भी करना है या फिर आप उस जगह को धुने वाले पानी में भी फूड़ा सा गंगाजल मिला सकते हैं जब वे कोना बिलकुल साफ हो जाए तो उसके बाद आपको उसको सूखने का इंतजार करना है इसके बाद आपको वहाँ पर एक थोड़ी सी हलदी लेनी है और हलदी PCV होनी चाहिए हल्दी में थोड़ा आपको पानी मिला लें इसके बाद उस हल्दी से आपको इशान कोन में यानि कि उत्री पूर्वी दिशा में जो कोना है उसमें स्वास्तिक बनाना है इसके बाद जब आप वहाँ पर स्वास्तिक करने साथ बना लेंगे इसके बाद इस स्वास्तिक को वि लगाना है जिस दिन आप इस उपाय को स्टार्ट करेंगे जिस गुरुवार को आप इसे स्टार्ट करेंगे गुरुवार से आपको अगले गुरुवार तक यह कारे करना है साथ बार करने से आपके व्यापार में फाइदा होने लगेगा यानि कि आपको साथ दिन तक लगात जिस किसी को भी रात में सपने में डर लगता है या नीन नहीं आती है उसके उपाय करना चाहिए इससे आपको एक स्वास्तिक बनाना है तरजनी उंगली दोस्तों आपकी सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली से जो साथ वाली उंगली है उस उंगली को तरजनी उंगली कहा जाता है इससे आपको एक स्वास्तिक बनाना है स्वास्तिक बनाने के बाद आपको भगवान से प्रात्ना करनी है कि आपकी मोनोकामना पू साथ इसाथ आमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूले तो दोस्तों आज की इस वीडियो में के वल इतना ही कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक लिद्र में इजाज़ा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जै बजरंग जर आपister रहें ज्वड़ आप से उल्चियो करना भी न रहें के सामगा कि भी इस वीडियों से पनीवाद